सेरेब्रल पाल्सी एक ऐसी बीमारी जिसमें बच्चों के लिए ही नहीं बल्कि उनके माता-पिता और परिवार के लिए भी समस्याएं होती हैं। इन बच्चों के लिए भविष्य में क्या इलाज और सुधार की संभावना हो सकती है, क्योंकि सेरेब्रल पाल्सी भी बहुत कॉमनली सुना जाता है। आखिरकार ये किस तरह की बीमारी है? क्या ये कॉन्जेनिटल है या जन्म के बाद होता है, बच्चे बड़े होते हैं तब होता है? और ये बीमारी होती है तो इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कैसे इसको पहचाना जाए ताकि हम अपने दर्शकों को बता सकें और वो अवेयर हो सकें, जान सकें और फौरन आप जैसे डॉक्टर को कंसल्ट कर सकें।
बिल्कुल। सो सेरेब्रल पाल्सी का इंसिडेंस पे पिछले कुछ सालों में बढ़ा है। सो, वजह क्या है उसकी? प्रॉब्लम बिकॉज सेरेब्रल पाल्सी होती क्या, पहले मैं आपको वो बताऊंगा। सेरेब्रल पाल्सी जैसे नाम कह रहा है, डिलीवरी के समय या शुरू के कुछ हफ्तों में बच्चे के ब्रेन को, सेरेब्रम को, ब्रेन को किसी वजह से कुछ चोट पहुंची। चोट मीन्स कुछ इंसल्ट हुई, एंड यूजुअली वो होती है इंसल्ट के बच्चे के ब्रेन को ऑक्सीजन नहीं मिलती है। नॉर्मली बच्चा पैदा होते ही रोता है, हुँ?
राइट।
अगर बच्चा पैदा होते रोएगा नहीं, रोने से क्या होता है कि पहले तो उसको ऑक्सीजन और सारे न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं मदर के थ्रू, लेकिन अगर बच्चा रोने लगता है, जैसे रोता है तो उसके शरीर में हवा जाने लगती है। That's a kind of mechanism कि जो भगवान ने प्रॉब्लम बनाया है कि सांस लेना शुरू होता है। और हम ऐसा सुनते हैं कई बार कि बच्चा पैदा होते रोया नहीं। अगर बच्चा रोएगा नहीं तो ऑक्सीजन नहीं जाएगी, ऑक्सीजन नहीं जाएगी बॉडी में तो बाकी ऑर्गन्स फिर भी कुछ मिनट्स तक प्रोबेबली उसको सह सकते हैं, बट ब्रेन को तीन या चार मिनट में ऑक्सीजन चाहिए। तो वो तीन चार मिनट में अगर ऑक्सीजन नहीं मिलती है तो ब्रेन को कुछ ना कुछ डैमेज हो जाता है, विच और उसको हम साइंटिफिक टर्म में आगे जाके सेरेब्रल पाल्सी लेबल करते हैं। ब्रेन हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, बैठने को, चलने को, बोलने को। सो डिपेंडिंग अपॉन ब्रेन के किस हिस्से को डैमेज हुआ उसके अकॉर्डिंगली बच्चे के सिम्टम आते हैं। कोई बोल नहीं पाता है बच्चा ठीक से, कोई सुनने में दिक्कत आती है, किसी की आईक्यू अफेक्ट हो जाती है। तो सेरेब्रल पाल्सी का स्पेक्ट्रम काफ़ी बड़ा है, सिम्टम्स बहुत सारे हो सकते हैं, अलग अलग बच्चे में अलग। सेरेब्रल पाल्सी नाम एक है पर हर बच्चा उसमें अलग होगा। आ, बोलना, सुनना या फिर इंटेलिजेंस काफ़ी बच्चों में बिल्कुल नॉर्मल भी होता है, काफ़ी बच्चों में अफेक्टेड होता है। लेकिन मांसपेशियों की बीमारियां जो हैं, मांसपेशियां टाइट होती हैं और कुछ मांसपेशियां कमज़ोर भी होती हैं, वो ऑलमोस्ट सेरेब्रल पाल्सी के हर बच्चे में होता है। ओके, और वो as a paediatric orthopaedic surgeon मेरा काम उससे डील करना है। तो अब जब मांसपेशियां टाइट हैं तो बच्चे के लिए चलना, बैठना सब आ, मुश्किल होता है। और बस उसका सॉल्यूशन, उसके कॉन्सिक्वेंटली उसके जो माइलस्टोन्स हैं, नॉर्मली एक बच्चा गर्दन तीन महीने पर संभालता है, छः महीने पर बैठने लगता है, एक साल के आसपास चलने लगता है। तो सेरेब्रल पाल्सी के बच्चे में मोस्ट ऑफ द टाइम ये सारे माइलस्टोन्स डिले हो जाते हैं। ओके, और that is the most common presenting symptom parents को ये दिखाई देने लगेगा कि तीन महीने हो गए बच्चे ने गर्दन नहीं संभाली, तीन से छः तक, छः महीने तक नहीं संभाली, तो then it is abnormal. तो अगर पेरेंट्स को कभी भी ऐसा लगे कि पैदा होने के बाद बच्चे के माइलस्टोन्स डिले चल रहे हैं, छः महीने तक उसने गर्दन नहीं संभाली है या एक साल तक, नौ नौ महीने दस महीने तक, एक साल तक बैठना नहीं शुरू किया, तो that's a kind of pointer, ये एक इशारा है कि प्रॉब्ली बच्चे को आ, कुछ न और भी कई सारी बीमारियां जिनमें ऐसा होता है, बट सेरेब्रल पाल्सी उनमें से काफ़ी कॉमन है। तो फिर वही better to consult your paediatrician, even बच्चों के डॉक्टर, क्योंकि वो तो हर जगह अवेलेबल होते हैं, और a paediatric orthopaedic surgeon. Because cerebral palsy में फिर वही बात है कि अगर हम जितना जल्दी ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे उतना हम आगे प्रॉब्लम्स को बचा पाएंगे, क्योंकि अगर मसल्स टाइट ला काफ़ी लंबे समय तक एक्ट करेंगी, जिस मसल ने ऐसे एक्ट करना था वो टेढ़ी चलेगी तो हड्डी को भी टेढ़ा कर देगी, देन प्रॉब्लम्स मल्टीफोल्ड बढ़ जाती हैं।